हेलो एंड वेलकम स्टूडेंट तो बेटा आज की क्लास में है जो हमारा ऑनगोइंग चैप्टर है JOURNAL ENTRY का। उस JOURNAL ENTRY का बेटा हमने परचेज का टॉपिक किया था कल, और आज हम आ, मतलब लास्ट क्लास में हमने परचेज वाला टॉपिक किया था, और आज वाले टॉपिक में बेटा हम सेल्स से रिलेटेड है JOURNAL ENTRY सीखेंगे। तो सेल्स से रिलेटेड कितनी JOURNAL ENTRIES होती हैं और कैसे कैसे होती हैं उनको बेटा हम सीखेंगे आज। तो पहली जो मैंने इसमें ट्रांजेक्शन लिख रखी हैं आप एग्जांपल के लिए, good sold for rupees ten thousand, good sold to Raja eight thousand, building worth twenty thousand were sold, building बेच दी, furniture worth ten thousand were sold to Sonu, good costing five thousand were sold for rupees six thousand, machine costing rupees thirteen thousand were sold to the Ramesh for fifteen thousand. अब बेटा इसको समझाऊँगा मैं, ये तो थी हमारी, अ, जो हमें JOURNAL ENTRY करनी है। तो सबसे पहली गुड सोल्ड फॉर रुपीज, अब good sold for rupees ten thousand. अब देखिए बेटा यहाँ पे कैश भी नहीं लिखा है, किसी पर्सन का नाम भी नहीं लिखा है, तो हम क्या मानेंगे, हमने बेटा इसको कैश में सेल कर दिया। तो देखिए हमारे पास आया क्या बेटा, कैश आया ना, तो कैश अकाउंट डेबिट, ठीक है। और जो सोल्ड है ना उसमें हम बेटा सेल्स अकाउंट में डालते हैं, जब हम गुड्स को बेचते हैं ना तो सेल्स अकाउंट में डालते हैं। तो टू सेल्स अकाउंट, तो टू सेल्स अकाउंट कितना, टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड, ठीक है। अब देखिए अगला है गुड्स सोल्ड टू राजा, राजा को हमने गुड्स बेच दिए आठ हज़ार रुपये के, तो ऊपर क्या आ जाएगा आपको पता है ना, डेबिट में राजा आ जाएगा क्योंकि अब कैश नहीं आ रहा है। यहाँ पे एक पर्टिकुलर पर्सन का नाम लिखा है, इसका मतलब क्या कर दिया हमने, गुड्स को क्रेडिट पे सोल्ड कर दिया, उधार पे बेच दिया, ठीक है। तो Raja account debit eight thousand to sales account eight thousand. उसके बाद आ रहा है building worth rupees twenty thousand were sold. जो बिल्डिंग है ना बेटा, बिल्डिंग ये पर्टिकुलर एसेट हो गई तो ये बेटा सेल्स में काउंट नहीं होती है, मतलब सेल्स अकाउंट में नहीं आता है क्योंकि एक पर्टिकुलर ये बिल्डिंग है जो पर्टिकुलर एसेट्स है। तो इस बिल्डिंग को बेटा जब हम बेचेंगे तो एंट्री करेंगे कैश अकाउंट डेबिट, क्योंकि कैश में बेची है, टू बिल्डिंग अकाउंट, यहाँ पे सेल्स अकाउंट नहीं आएगा, ठीक है, यहाँ पे सेल्स अकाउंट नहीं आएगा, यहाँ पे सिर्फ बिल्डिंग अकाउंट आएगा। अगली एंट्री है furniture were sold ten thousand, furniture worth rupees ten thousand were sold to the Sonu. Sonu को बेच दिया हमने फर्नीचर, फर्नीचर भी क्या है, एक पर्टिकुलर एसेट्स है, तो सेल्स में नहीं आएगा। एंट्री क्या करेंगे बेटा यहाँ पे, Sonu account debit to furniture account, Sonu account debit to furniture account ten thousand, ten thousand. अगला देखिए और समझिए ध्यान से, फिफ्थ वाला Goods costing five thousand were sold for rupees six thousand. Goods जिसकी कॉस्ट कितनी थी बेटा? पाँच हज़ार की, बेच दिए छः हज़ार में, मतलब कि हमें प्रॉफिट कितने का हो गया? एक हज़ार का, क्योंकि पाँच हज़ार हमारी कॉस्ट लगी थी और बेचा कितने में है? छः हज़ार में, तो एक हज़ार का प्रॉफिट हुआ। लेकिन अब आप ये ध्यान रखना कि जो गुड्स हम बेचते हैं ना, इसमें किसी भी तरीके का प्रॉफिट रिकॉर्ड नहीं करते हैं। तो जैसे पहले एंट्री करी थी सेम वैसे ही एंट्री कर देंगे, बस उसकी जगह पे बेटा जितने का बेचा है उतना लिख देंगे, तो कोई प्रॉफिट यहाँ पे रिकॉर्ड नहीं होता है। तो सिंपल जैसे पहले एंट्री करी थी, cash account debit to sales account six thousand लिख दोगे बस, ये ध्यान रखना है आपको। उसके बाद बेटा मशीन बेची है, पर्टिकुलर एसेट्स है आप जानते हो, जिसकी कॉस्ट कितनी थी? तेरह हज़ार की, और किसको बेची है? मिस्टर रमेश को बेची। कितने में बेच दी बेटा? पंद्रह हज़ार में। समझना कॉस्ट कितनी है? तेरह हज़ार की, बेच पंद्रह हज़ार में दी, तो प्रॉफिट कितने का हो गया? दो हज़ार का हमें प्रॉफिट हो गया, दो हज़ार का प्रॉफिट हो गया। और रमेश को बेची है, नाम लिखा है, तो इसका मतलब क्रेडिट में बेच दी, कैश का नामो निशान नहीं है। तब इसकी एंट्री कैसे करेंगे बेटा? जब किसी पर्टिकुलर एसेट्स को हम बेचते हैं ना, तो उसके प्रॉफिट या लॉस को हम रिकॉर्ड करते हैं। अगर कम में बेचते, जब मान लीजिए तेरह हज़ार की थी बेटा, उसको दस हज़ार में बेच देते तो तीन हज़ार के लॉस को रिकॉर्ड करते। अब तेरह हज़ार की है, पंद्रह हज़ार में बेच दिया, प्रॉफिट हो गया, तो प्रॉफिट को भी रिकॉर्ड करेंगे। लेकिन ऊपर वाली एंट्री में आपने देखा कि हमने प्रॉफिट रिकॉर्ड नहीं किया कहीं भी, ठीक है, छः हज़ार का बेचा तो छः हज़ार का लिख दिया। देखिए एंट्री कैसे करेंगे बताया था अभी बेटा, हमने पढ़ा था कि रमेश को हमने बेच दिया अपनी बिल्डिंग, तेरह हज़ार की थी, पंद्रह हज़ार को बेच दिया। तो मशीन कितने की थी बेटा? तेरह हज़ार की। तो सिंपल क्या लिखोगे? Ramesh account debit, Ramesh account debit पंद्रह हज़ार टू मशीन अकाउंट। और जो बेटा प्रॉफिट है ना, उसको हम कहाँ पे लिखते हैं? पी एन एल अकाउंट। इसका मतलब होता है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। तो इन शॉर्ट में इसको लिखा जाता है पी एंड एल अकाउंट। तो मशीन कितने की है? तेरह हज़ार की। प्रॉफिट कितने का हो गया? दो हज़ार का। दोनों को अगर हम मिला दें तो कितना बन जाता है? पंद्रह हज़ार का। तो रमेश से हमें कितने पैसे लेने हैं? पंद्रह हज़ार रुपये लेने हैं रमेश से। तो इस तरह से बेटा हम क्या करते हैं, सेल से रिलेटेड एंट्री करते हैं। और परचेज से रिलेटेड एंट्री मैंने आपको पहले ही वीडियोज में करवा रखी है। अब आपके लिए होमवर्क क्या है बेटा, आपकी बुक में जो question number one two illustration वाला है, वन टू जो प्रैक्टिस वाला है, वो बेटा सॉल्व करना है। पहले वाला तो परचेज से रिलेटेड है, दूसरे वाला सेल से रिलेटेड है। अगर आप सॉल्व कर लोगे तो बेटा आपको ये टॉपिक आ जाएंगे। So thank you for watching the video.